देश की राज़ानी दिल्ली में पुलिस काउंस्टेबल की हत्या के आरोग में दो नाबालिक समें चार लोगों को गिरफतार किया जा चुका है इस मामले में पुलिस ने बताया कि इन चार आरोपियों को दिल्ली पुलिस के काउंस्टेबल जबीर सिंग को गोली मार कर हत्या कंदे के आरोप में अलग-अलग एलापों से गिरफतार किया गया है आपको बदा रें कि दो आरोपियों की पहचार संतोश और टोंडा के तौड़ पर की गई है और साथ ही इनके पास एक आउंस्टेबल की सर्विस रिवॉल्वर को भी परामत किया गया है दरसल इन लोगों ने गोली मार कर हत्या करने के बाद उनके रिवॉल्वर को भी छील कर अपने पास रख लिया था गोलतलब है कि रविवार की रात तक्रीमन देर बजे दिल्ली के विजय बहार इलाके में इन लोगों ने कॉंस्टेबल और सिपाहियों के उपर हमला किया था पुलिस की दिजानकारी के मताबिक जब इनका पीछा दिया गया तब पदा चला कि ये लोगों कहीं पर डकैती डालने जा रहे थे एक सान न्यूस के लिए देख शाथ लिपूर